हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल पे। फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाने वाले हैं पालक पनीर की सब्ज़ी, लेकिन ये पालक पनीर की सब्ज़ी थोड़ी सी डिफरेंट है। इस डिश का नाम है चमन पालक पनीर। ये बड़े-बड़े रेस्टोरेंट में आपको बहुत ही महँगी मिलती है, तो क्यों ना ये डिश हम अपने घर पे बनाएँ। फ्रेंड्स, मैंने पालक और मेथी दोनों ले लिया है। इस डिश में दोनों ही चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है। पालक और पनीर को अच्छे से वॉश कर लीजिए और अब हम इसको बॉईल करेंगे। मैंने गैस को ऑन करके रख दी है कढ़ाई और इसमें आप अपने मेथी के पत्ते और पालक के पत्ते डाल दीजिए। डंठल को हमें निकाल कर अलग कर देना है, सिर्फ हमें पत्तों का ही इसमें इस्तेमाल करना है। पत्ते हमारे ग्रीन बने रहें और अच्छा टेस्ट आए। फ्रेंड, मैंने थोड़ा सा धनिया, हरा धनिया भी डाला है, क्योंकि हरा धनिया हमें बाद में नहीं डालना है, अभी हम यूज़ करेंगे। पत्ते हमारे ग्रीन बने रहे, उसके लिए फ्रेंड मैंने थोड़ा सा चीनी और आधा चौथाई छोटा चम्मच मैंने इसमें नमक का इस्तेमाल किया है। इससे होगा ये फ्रेंड्स, पत्ते हमारे बिल्कुल ग्रीन बने रहेंगे। जब हम इसको बॉईल करेंगे ना तो ऐसे ही ये हरे रहेंगे। आप अगर इसे नॉर्मल तरीके से बॉईल करेंगी तो पत्तों में पीलापन आ जाता है। अब हम इसे दो से तीन मिनट ढक देते हैं, बॉईल होने देते हैं। देखिए फ्रेंड, दो से तीन मिनट के बाद बिल्कुल पालक, मेथी और जो हमने हरा धनिया डाला था अच्छे से बॉईल हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी तरीके से फ्रेंड हम सारे पालक, मेथी और हरे धनिया को निकाल कर प्लेट में रख देंगे और ठंडा होने देंगे, क्योंकि गरम हम इसका पेस्ट नहीं बना सकते हैं फ्रेंड। इसको ठंडा करने के बाद ही हम इसका पेस्ट बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड, जब तक हमारा पालक मेथी ठंडा हो रहा है तब तक हम पनीर को कट कर लेते हैं। ये मैंने 200 ग्राम के करीब पनीर लिया है। आप इसकी मात्रा कम ज़्यादा अपने फैमिली मेम्बर के हिसाब से कर सकती हैं। अब मैं इसको इस तरीके से कट कर रही हूँ फ्रेंड। आप इसका छोटा बड़ा साइज़ आपको जैसा पसंद है आप उस हिसाब से इसको कट कर लीजिए। मैंने इतने बड़े साइज़ में इसको कट किया है, तो मैंने इसको हल्का सा फ्राई कर लिया है फ्रेंड्स। इस तरीके से हल्का सा फ्राई कर लीजिए। और ये मैंने काजू भिगो दिए थे और अब हम काजू का अच्छे से पेस्ट तैयार कर लेंगे। पेस्ट इसका हम गाढ़ा ही रखेंगे फ्रेंड काजू का। और ये देखिए हमारा पेस्ट जो है काजू का बनके तैयार है। और अब हम पालक हमारे ठंडे हो चुके हैं तो हम पालक का भी अच्छे से पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब हम इसको पालक के पत्तों को देखिए फ्रेंड बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं और इसका कलर देखिए आप बिल्कुल ग्रीन बना हुआ है। इसीलिए तो हमने इसमें चीनी और नमक डाला था फ्रेंड। आप भी ऐसे ही इस्तेमाल कीजिए। देखिए फ्रेंड इसका पेस्ट बनके तैयार है और बिल्कुल ग्रीन बना है। इससे हमारी सब्जी बहुत ही अच्छी दिखेगी और खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी होती है फ्रेंड। ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। अब हम गैस को ऑन करेंगे, रखेंगे कढ़ाई। इसी में मैंने पनीर को हल्का सा फ्राई किया था। तेल मेरा गर्म है। अब इसमें एक चुटकी हींग, आधा छोटा चम्मच जीरा और दो तेज़पत्ता, सात से आठ काली मिर्च, एक दालचीनी और चार से पाँच लौंग और एक मैंने ले ली है ये बड़ी वाली इलायची। इसको आप हल्का सा हाथ से तोड़ दीजिए और इसके बीज को इस तरीके से निकाल दीजिए। चाहे तो आप छिलका ना डालिए, लेकिन छिलका डाल दीजिए, बाद में हम इसको निकाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा।
अब हम इसको हल्का सा भूनेंगे फ्रेंड्स। हल्का सा भूनने के बाद अब इसमें कटी हुई हरी मिर्च, दो कटी हुई हरी मिर्च, एक छोटा टुकड़ा अदरक का कद्दूकस करा हुआ, सात से आठ लहसुन कद्दूकस करा हुआ। इसको हम अच्छे से भूनेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। हमें इसको तब तक भूनना है जब तक इसका कलर जो है हल्का सा ब्राउन हो जाए फ्रेंड्स। इसी तरीके से हम इसको लगातार चलाते रहेंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसका कलर जो है हल्का चेंज हो चुका है, ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन मीडियम साइज़ के मैंने ये टमाटर बारीक कट करके रखे थे। टमाटर को हम ऐड कर देंगे और टमाटर को भी हम अच्छे से भूनेंगे। पहले हम इसको इस तरीके से भूनेंगे, टमाटर जल्दी गल जाए इसलिए एक चौथाई छोटा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए। नमक डालने के बाद इसको लगातार चला दीजिए। चलाने के बाद इसको आप कवर कर दीजिए। देखिए फ्रेंड, टमाटर जो है गलने स्टार्ट हो गए हैं। नमक डालने की वजह से फ्रेंड टमाटर बहुत ही जल्दी गल जाते हैं। बस हमें इसको एक मिनट तक इसी तरीके से रखना है और ये देखिए इसका तेल जो है ऊपर दिखाई दे रहा है, मतलब टमाटर जो है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से गल चुके हैं। हमें इसको इतना ही पकाना है टमाटर को। अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। मसालों में फ्रेंड हम इसमें ज़्यादा मसाले नहीं यूज़ कर रहे हैं, बस थोड़े से नॉर्मल मसाले। ये देखिए फ्रेंड, अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख सकती हैं, आपको कम ज़्यादा जैसा पसंद है। मैंने एक छोटा चम्मच डाला है, एक चौथाई छोटा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। इसे बहुत ही अच्छा कलर आता है फ्रेंड, कश्मीरी लाल मिर्च। अब हम इसको मसाले डालने के बाद अच्छे से भून लेंगे। थोड़ी देर हम इसको तेल में ही भूनेंगे, इसी तरीके से लगातार चलाते रहेंगे हम इसको ताकि मसाले हमारे जो हैं वो जले ना। अब बस बहुत दो से तीन चम्मच हमें इसमें पानी डालना है, ज़्यादा पानी नहीं इस्तेमाल करना है फ्रेंड, क्योंकि ऑलरेडी हमने तेल में मसाले बहुत अच्छे से भुने हैं। बस दो से चार चम्मच पानी डालकर हम इसको हल्का सा एक मिनट तक और भूनेंगे। और आप देखिए परफेक्ट तरीके से जो है हमारे मसाले भुन चुके हैं। इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और मसालों ने तेल भी छोड़ दिया है, मतलब मसाले हमारे बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुके हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने पालक का पेस्ट बना के रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम इसको मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको ग्रेवी थोड़ी ज़्यादा चाहिए फ्रेंड, थोड़ा सा पतली चाहिए ये सब्ज़ी पालक पनीर की, तो आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए। मैंने इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं किया फ्रेंड, क्योंकि मुझे गाढ़ा ही चाहिए था। अब मैं इसको कवर कर दूंगी और इसी तरीके से एक मिनट तक पका लूँगी। और एक मिनट के बाद देखिए फ्रेंड, पूरे मसाले, तेल बिल्कुल सारा हमारा ऊपर आ चुका है, मतलब सब्ज़ी हमारी बहुत अच्छे तरीके से बन के तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे पनीर जो हमने हल्के से फ्राई करके रखे थे। पनीर को आप लास्ट में डालिए फ्रेंड, वरना पनीर टूटने का डर रहता है। पनीर डालने के बाद फ्रेंड इसको हम वापस से कवर कर देंगे और एक मिनट के बाद अब हम इसमें डालेंगे काजू का पेस्ट। काजू का पेस्ट फ्रेंड हमें लास्ट में ही डालना है क्योंकि ये बहुत ही जल्दी पक जाता है। अगर हम पहले डाल देंगे तो ख़राब हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड, काजू का पेस्ट डालने के बाद थोड़ी देर हम इसको और कवर करेंगे और ये देखिए फ्रेंड, बिल्कुल परफेक्ट आपकी methi chaman palak paneer सब्जी बनके तैयार है। अब इसमें थोड़ी सी हम कस्तूरी मेथी डालेंगे। है तो इसमें है मेथी की ही सब्ज़ी फ्रेंड, लेकिन जो कस्तूरी मेथी होती है ना उसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और खाने में जो है सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है कस्तूरी मेथी की, तो मज़ा आ जाता है। कवर कर देंगे फ्रेंड और गैस को हम ऑफ़ कर देंगे। इसको हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। एक मिनट तक इसी तरीके से हम इसको रख देंगे फ्रेंड और एक मिनट के बाद हम इसको एक बाउल में निकालेंगे। ये देखिए फ्रेंड, लाजवाब आपकी चमन पालक पनीर की सब्ज़ी बनके तैयार है। रेस्टोरेंट से भी अच्छी बनी है फ्रेंड। आप लोग इसे खाइए, एंजॉय कीजिए। पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड।